दोस्तों, कर्नाटक में 10 मई को चुनाव होने वाला है और इस चुनाव को जीतने के लिए तमाम दल अपनी पूरी ताकत झोंकते हुए दिखाई दे रहे हैं। हर कोई अपने स्तर पर रैलियां कर रहा है, सभाओं को संबोधित कर रहा है और तमाम तरीके की बातें कर रहा है ताकि कर्नाटक की जनता का दिल जीत लिया जाए। जाहिर सी बात है, चुनाव है तो तैयारी तो होगी ही, लेकिन इस चुनाव की खास बात यह है दोस्तों कि इस बार कर्नाटक में जो चुनाव होने जा रहा है, जहां पर पूरी तैयारियां भारतीय जनता पार्टी की तरफ से की गई, प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, गृह मंत्री Amit Shah की तरफ से रैलियों पर रैलियां, सभाओं पर सभा और तो और कई सारे सौगात भी कर्नाटक की जनता को दिया गया। लेकिन उस कर्नाटक में कांग्रेस की लहर जो है वो सीधे तौर पर देखने को मिल रही है। ओपिनियन पोल तो कुछ यही बता रहा है। ओपिनियन पोल के जरिए अगर कर्नाटक का हाल देखा जाए दोस्तों, तो इस बार कर्नाटक में भाजपा से बड़े मार्जिन के साथ कांग्रेस की सरकार बनती हुई बताई जा रही है ओपिनियन पोल के थ्रू कि यहां पर भाजपा का सुपड़ा जो है वो पूरी तरीके से साफ होता हुआ नजर आ रहा है। हाल ही के दिनों में कर्नाटक में भाजपा से कई बड़े-बड़े नेता पार्टी छोड़कर कांग्रेस का दामन थामते हुए नजर आए। वहीं एक और बड़ी खबर निकलकर सामने आई कि कर्नाटक के आवास मंत्री जो हैं और BJP के बड़े नेता वी सोमन्ना पार्टी की चुनाव प्रबंधन समिति यानी कि इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी में अपना नाम शामिल ना किए जाने के बाद से ही नाराज चल रहे हैं और उनकी नाराजगी BJP से इतनी ज्यादा हो गई है कि वो भाजपा छोड़ने के संकेत भी दे चुके हैं। सोमन्ना BJP छोड़कर कांग्रेस में शामिल होने पर विचार कर रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो शर्मिंदगी से बचने के लिए सत्ता पक्ष ने सोमन्ना को अपनी चुनाव प्रबंधन समिति में शामिल नहीं करने का फैसला किया है। ऐसी खबर एबीपी न्यूज की तरफ से छापी जा रही है। ऐसी तमाम तस्वीरें कर्नाटक की सियासत को लेकर सामने आ रही है, जहां पर BJP की स्थिति जो है वो सही नजर नहीं आ रही है। BJP डमाडोल स्थिति में है। लेकिन अब जो कांग्रेस कार्यकर्ताओं की तरफ से फोटो वीडियो कर्नाटक के शेयर किए जा रहे हैं और दावा किया जा रहा है कि कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट है, जो चुनाव लड़ने वाले हैं इस बार, वो सीधे तौर पर कर्नाटक के अंदर मुफ्त की रेवड़ियां बांट रहे हैं, लोगों को लालच दे रहे हैं, जनताओं को लालच देकर वोट लेने की पूरी कोशिश में, पूरी जुगाड़ में लगे हुए हैं। भाजपा के जो कैंडिडेट है दोस्तों, वो महिलाओं को साड़ी, आदमियों को पौआ यानी कि शराब देने का लालच दे रहे हैं, पैकेट बड़ा बड़ा तैयार किया हुआ है। ऐसा खबर जो है दोस्तों, गुरुराज अंजान नाम के एक यूजर के ट्विटर हैंडल अकाउंट से शेयर करते हुए इस खबर के बारे में पूरी जानकारी साझा की जा रही है कि कैसे कर्नाटक के बेलगाम में वोटरों को बांटी जा रही है खानापुर BJP टिकट के दावेदार दिलीप कुमार की तरफ से साड़ी, घड़ियां और शराब, और इन तमाम चीजों को अब कर्नाटक पुलिस ने जब्त कर ली है, क्योंकि जो लालच दिया जा रहा था, जो मुफ्त की रेवड़ी बांटी जा रही थी, उसको पुलिस प्रशासन की तरफ से जब्त कर लिया गया है। सामान खानापुरा में मालगाड़ी की जांच के दौरान बरामद हुआ है। तो इस तरीके की खबरें कांग्रेस की तरफ से जोरों शोरों से शेयर किया जा रहा है कि कैसे जो है BJP लालच दे देकर जनता को भटकाने की कोशिश कर रही है, जनता का वोट चुराने की कोशिश कर रही है, जो सीधे तौर पर लोकतंत्र का गला घोटने का काम कर रहा है। वहीं कर्नाटक से और भी कई ऐसी तस्वीरें शेयर की जा रही है दोस्तों, जिसमें कांग्रेस कार्यकर्ताओं की तरफ से, कांग्रेस के कई बड़े नेताओं की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि कांग्रेस की जो लहर है वो साफ तौर पर है। कई ऐसी सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर की जा रही है। हालांकि इन वीडियो की पुष्टि हम नहीं करते दोस्तों, क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की तरफ से वीडियो शेयर किया जा रहा है उसमें कांग्रेस की आंधी जो है वो सीधे तौर पर दिखाई दे रही है और कहा जा रहा है कि देखिए कांग्रेस को सपोर्ट और समर्थन को जो है कर्नाटक में किस कदर मिल रही है, जहां पर लाखों लाख भीड़ जो है निकलकर सामने आ रही है और तो और बुलडोजर से फूल तक फेंका जा रहा है स्वागत सत्कार के लिए। तो ऐसी तमाम वीडियो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की तरफ से शेयर करते हुए ये दावा किया जा रहा है कि इस बार BJP का सफाया होने वाला है कर्नाटक में, इस बार BJP जो है मुंह की खाने वाली है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।